अध्याय चार, समांतर श्रेणी, ARITHMETIC PROGRESSION, संख्याओं के पैटर्न। नीचे दी गई संख्याओं को देखिए। दो, चार, छः, आठ, दस और इसी प्रकार आगे। क्या आपको इसमें कुछ निश्चित क्रम अथवा पैटर्न दिखाई देता है?
इसमें प्रत्येक संख्या अपने से बाद की संख्या से दो कम है।
इसमें प्रत्येक संख्या दो की क्रमवार गुणज है। दो को एक से गुणा करने पर दो, दो को दो से गुणा करने पर चार, दो को तीन से गुणा करने पर छः और इसी तरह आगे।
इसमें पहली संख्या दो को दो गुना करने पर दूसरी संख्या चार, दूसरी संख्या चार का डेढ़ गुना करने पर तीसरी संख्या छः मिलती है।
आप देख सकते हैं कि जॉन के पैटर्न में प्रत्येक संख्या के लिए अलग-अलग नियम होगा, जबकि सलमा और मोहन के पैटर्न में एक ही नियम से सभी संख्याएँ बनेंगी। अब आप नीचे दी गई संख्याओं को देखिए। छः, ग्यारह, सोलह, इक्कीस और इसी प्रकार आगे। आप कह सकते हैं कि इसमें पहली संख्या को छोड़कर प्रत्येक संख्या अपनी पिछली संख्या में पाँच जोड़ने पर मिलती है। क्या इनमें कोई और भी पैटर्न मिल सकता है? नीचे संख्याओं के कुछ और उदाहरण दिए जा रहे हैं। पहला, ऋण पाँच, ऋण सात, ऋण नौ, ऋण ग्यारह, ऋण तेरह और इसी प्रकार आगे। दूसरा, चार, नौ, चौदह, उन्नीस और इसी प्रकार आगे। तीसरा, तीन, सात, ग्यारह, पंद्रह और इसी प्रकार आगे। श्रेणी क्या है? इनमें आप देख सकते हैं कि प्रत्येक श्रृंखला की संख्याएँ अपने से पिछली संख्या से एक निश्चित मात्रा में घटती या बढ़ती है। पहली श्रृंखला में संख्या दो दो से कम हो रही है, जबकि दूसरी में पाँच से और तीसरी में चार से बढ़ रही है। ऐसी संख्या श्रृंखलाएँ जिनमें क्रमिक संख्याओं के बीच एक निश्चित संबंध हो, श्रेणी कहलाती है। करके देखें। नीचे दी गई संख्याओं की प्रत्येक श्रेणी में क्या पैटर्न है, पहचान कीजिए। पहला, चार, दस, सोलह, बाईस और इसी प्रकार आगे। दूसरा, शून्य, तीन, छः, नौ और इसी प्रकार आगे। तीसरा, ऋण एक, ऋण तीन, ऋण पाँच, ऋण सात और इसी प्रकार आगे। समांतर श्रेणी।
आपने देखा कि ऊपर दी गई श्रेणी में पहले पद के बाद प्रत्येक पद अपने पिछले पद में एक निश्चित संख्या जोड़कर प्राप्त किया जाता है। संख्याओं की ऐसी श्रृंखला समांतर श्रेणी, ARITHMETIC PROGRESSION या एपी कहलाती है और यह निश्चित संख्या समांतर श्रेणी का सार्वंतर, कॉमन डिफरेंस कहलाती है। सार्वंतर धनात्मक, ऋणात्मक या शून्य हो सकता है। आइए इस समांतर श्रेणी पर विचार करें। आठ, तेरह, अठारह, तेईस और इसी प्रकार आगे। इस श्रेणी का प्रथम पद आठ और दूसरा पद तेरह है, तीसरा पद अठारह और चौथा पद तेईस है। प्रत्येक पद में पाँच जोड़ने पर अगला पद मिलता है, इसलिए इस समांतर श्रेणी का सार्वंतर पाँच है।
उदाहरण एक, समांतर श्रेणी ऋण सात, ऋण ग्यारह, ऋण पंद्रह, ऋण उन्नीस जो कि अनंत तक है, के लिए प्रथम पद, चौथा पद और सार्व अंतर ज्ञात कीजिए। हल। प्रथम पद दिए गए समांतर श्रेणी में प्रथम पद ऋण सात है, तो हम लिखेंगे प्रथम पद बराबर ऋण सात। अब हमें ज्ञात करना है चौथा पद। चौथा पद तो समांतर श्रेणी में चौथा पद है पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। चौथा पद है हमारा ऋण उन्नीस, तो चौथा पद हुआ आया हमारे पास ऋण उन्नीस। अब सार्व अंतर, सार्वांतर के लिए हम जानते हैं कि सार्वांतर के लिए हम लिखते हैं द्वितीय, द्वितीय पद ऋण प्रथम पद, प्रथम पद। तो द्वितीय पद हमारे पास है ऋण ग्यारह और ऋण प्रथम पद है हमारा ऋण सात, जिसे हम लिखेंगे ऋण सात कोष्टक में। कोष्टक को खोलेंगे, पहले ऋण ग्यारह लिखिए, कोष्टक को खोलेंगे तो ऋण को ऋण सात से गुणा करने पर धन सात और ऋण ग्यारह धन सात हो जाएगा ऋण चार। तो सार्वांतर जो है हमारा ऋण चार आया। यह इस उदाहरण का हल है।
करके देखें। प्रश्न एक, नीचे दी हुई संख्याओं की श्रृंखला में से समांतर श्रेणी छांटिए। पहला, नौ, सोलह, तेईस, तीस और इसी प्रकार आगे। दूसरा, ग्यारह, पंद्रह, अट्ठारह, बीस और इसी प्रकार आगे। तीसरा, चार, तेरह, उन्नीस, अट्ठाईस और इसी प्रकार आगे। चौथा, शून्य, ऋण तीन, ऋण छः, ऋण नौ और इसी प्रकार आगे। पांचवा, दो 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 और इसी प्रकार आगे। छठवां, नौ सही एक बटे सात सात बटे सात, नौ बटे सात, तेरह बटे सात और इसी प्रकार आगे। प्रश्न दो, दी हुई समांतर श्रेणी के लिए प्रथम पद और सार्वंतर लिखिए। पहला, नौ, बारह, पंद्रह, अट्ठारह और इसी प्रकार आगे। दूसरा, दो, आठ, चौदह, बीस और इसी प्रकार आगे। तीसरा, तीन, ऋण दो, ऋण सात, ऋण बारह और इसी प्रकार आगे। चौथा, ऋण पाँच, दो, नौ, सोलह और इसी प्रकार आगे। पांचवा, शून्य दशमलव चार, शून्य दशमलव नौ, एक दशमलव चार, एक दशमलव नौ और इसी प्रकार आगे। छठवां, पाँच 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 और इसी प्रकार आगे। सातवां, एक बटे तीन, पाँच बटे तीन, नौ बटे तीन, तेरह बटे तीन और इसी प्रकार आगे। आगे के पद ज्ञात करना। नीचे एक समांतर श्रेणी दी गई है। तीन, दस, सत्रह और इसी प्रकार आगे। क्या हम इसके आगे के पद पता कर सकते हैं? सोचें, इस समांतर श्रेणी का अगला यानी चौथा पद कैसे ज्ञात करें। तीसरे पद यानी सत्रह में सात सार्वांतर जोड़ने पर चौबीस मिलता है। यही इस श्रेणी का चौथा पद है। अब आप इस श्रेणी के अगले चार पद यानी पांचवें, छठे, सातवें, आठवें पद लिखिए।